पिनना हर्पा, श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा, अपने नेत्र बंद कीजी, ये कैसा अंधकार है, जिसने ब्रह्मलोग का प्रकाशी हर लिया है, कौन है ये शिर्ष, मेरे नेत्र बंद करने से, जो अंधकार उत्पन हुआ, उसी से इसका जन्म हुआ इसके नेत्रों की द्रिष्टी जिसमें पड़ेगी वह अंतिकार में टूप जाएगा ये तुमने क्या कर दिया महेश्वरी कि पार्वती किस चिंता में हो स्वामी कि मा को तो पुत्र की चिंता ही चिंतित करती है कनेश यहां से जाते समय इतना व्याकूल क्यों था जैसे वो मुझे छोड़ कर ही ना जाना चाता हूँ पार्वती चिंता विचार का विकार है जीवन में उत्पन किसी भी समस्य का समधान चिंता से नहीं करम से ही प्राप्त होता है इसलिए भविश्य की चिंता से वर्दवान की सुक अत्या करना उचित नहीं तुम्हारे पुद्र की मात्री भक्ती अपूर्व है वो तुम्हारे सानेद्य का सुक और दुलार पाना चाता था तो इसमें चिंता की क्या बात है मैं व्यर्थ में ही चिंतित हो रही हूँ सत्य ही तो है वास्तविक सुख भविश्य की चिंता में नहीं वर्तमान के संतोश में होता है और यही वर्तमान का संतोश समस अशुक्ता को मिटा कर हमारे परिवार को भी अपार सुख प्रदान करने वाला है क्या कारण है इस चिंता का जो किसी गुप्त शत्रू के समान बार-बार मेरे मन में प्रवेश कर उस पर आघात कर रही है मा तो कुशल है ना किम्तो कुशल क्यों नहीं होंगी मा पिता श्री महादेव और मा शक्ति का संयोग जहां हो वहां भला महादेव की शक्ति का क्या ही थो सकता है किम्तो फिर ऐसी आशन का क्यों अद्पन हो रही है मेरे मन में वो नमाँ शीवा वो नमाँ शीवा वो नमाँ शीवा वो नमाँ शीवा सुलज संचम के बाते पड़ वो नमाँ अंगल की का ऐसी शोगा देखते सुष्टी आलत का हर अपफी का वो नमाँ शोगे जुडे भी सज़ए महादेव अपने ध्यान में कितने दिव्यप्रतीत हो रहे हैं वो देखिये गिनेश भाह उपर वही है गोलोक जहां देखिये गिनेश वह देखिये गिनेश महाँ उपर मुशक जी हमें इन दिव्य मेगों के पार जाने के लिए और उंचाई पर जाना होगा अद्भूद है ये विशालता कितना अद्भूद कितना भव्य है इद्रिश्य हाँ प्रभू आश्चर ये गोलोक का द्वार तो इन देखिये मेगों से निर्मित है यहां पुझे से ब्रह्मान की सारी सुंदरता और दिव्यता समाहित है जोलो आश्चर ब्रह्मान की सुझे प्रभू ये निर्मित है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किसामी मैं आपको कुछ दिखाना चाहिएं है अप मेरे साथ भवन के भीतर चली ऐसा क्या है पार्वती जो तुम उसे दिखाने के लिए प्रसंद हो रही हो सवामी वो तो आपको तभी ग्यात होगा जब आप मेरे साथ चलेंगे पार्वती, ऐसा क्या दिखाना चाहती है पार्वती, अब तो मेरी उट्सक्ता और जाग उठी है, ऐसा क्या दिखाना चाहती हो तुम? ऐसे नहीं स्वामी, आपको अपने नेत्रबंद करने होंगी ओमा, बस अब और प्रश्णे नहीं स्वामी, मैं आपको चकित करना चाहती हूँ किन्तु ओमा, किन्तु परंतु नहीं प्रभु, अपने नेत्रबंद कीजिए किन्तु उल्ड चाहती है यह क्या हो गया? कैसा संकट ही? यह भेहंकर अंदकार? यह उचित नहीं हुआ स्वामी, यह कैसा अंदकार है? जिसने ब्रह्मलोग का प्रकाशी हर लिया है? देवी, समस्त संसार को प्रकाशित परने वाली उर्जा महादेल के नेत्रों से प्रवाहित होती है इसलिए यह अंदकार हट पूर्वा महादेल के नेत्रों को बंद कर उनकी दिवी उर्जा को रोकने का परिणाम है यह अकस्मात क्या हुआ? अलचानक अंदकार कैसे चा गया यहाँ पर? यह अर्थ कारी यह अंदकार उस भयंकर अंदकार ने तो इस भयावा अंदकार में मेक का रूप ले लिया है जो हमारे और ही बढ़ रहा है महेश्वरी, यह तुमने क्या कर दिया? प्रकाश पुना लोटाया, किन्तों कैसे री चित्रगट ना थी है पल भर में उत्पन नहों, नश्ट हो जाने वाले इस रहस्मय अंदकार का मेरी चिंता से तो कोई संबंध नहीं किन्तों इस समय मुझे प्रभू को लेकर आगे बढ़ना है चलिए प्रभू को लोक को पहुचे राम संगनेशा अचरज से देखे तिव्य आभाविशेशा प्रिश्य मनोहारी आभासन मोला जुल रहे परमराधे तिश्न हिंडोला परमपिता इश्वर के सम्मुख कर जानन कृष्न दरस की ये सुमुख चक्षु स्वानन दिखलाए गणपती को द्रिश्य अनूपा तर्शन की ये शंकर उमास्वरूपा प्रणाम प्रभू, प्रणाम माता प्रणाम मात Wed minds प्रणाइ आर इंन दर्णाब हो़। कर दो कर दो गुलोक में तुम्हारा स्वागत है गणेश धन्यवाद माता मैं प्रभू परम श्री क्रिश्न और माता परम राधा का सानिध्य पाकर धन्य हुआ क्या हुआ गणेश कोई जिग्यासा है तुमारी जिसे तुम शांत करना चाते हो हाँ प्रभू हमारे यहां पहुचने के पूर्व जो अंधिकार यहां सर्वत्र छा गया था उसका क्या कारण था अंधिकार के गर्भ में ही प्रकाश छुपा होता है अर्थाद अंधिकार का उत्पन होना उसी प्रकाश की आहट है जिसके विस्तार के लिए इस अंधिकार से एक नवीन लीला का प्रारंभ हुआ है कौन है यह शुशु क्यासे उत्पन हुआ है और इसका रुदर मुझे इतना चिंत क्यों कराया है कि मुझे ये भी बताईए कि मा मंचे आपकी महिमा से परचित कराती है तो वह सदा कहती है कि मैं आपकी समान हो किनतो देव्यता और प्रभुता में आपके समान कैसे हो सकता हूं मैं सत्य ही तो कहती हैं तुम्हारी मा ध्यान से देखो तुम और मैं वास्तविक्ता में समान ही तो है जिस प्रकार तुम्हारे मुकुट पर मयूर पंक स्थित है उसी प्रकार मेरे मुकुट पर भी तो है तो हुई ना समान था और तुम्हारे बालपन की लिला है तुम मेरे स्व अच्छा हुआ तुम परशुराम जी को साथ ले आए प्रभू, माता, मैं आपके दिव्य दश्ण कर अपने क्रोध से मुक्ति पाने आया परशुराम जी, आपने अपने क्रोध पर नियंत्रन पाकर अपने जीवन को एक नई दिशा दी है अबू उसका श्रेत और माता पारवती नंदन गिनेश को जाता है यदि वाला गिनेश से मेरी भिड़न नहीं होती और मेरे द्वारा उनका दान नहीं जूटता तो मुझे तभी अपनी भूल का भान नहीं होता उसके पर स्टाथ अब उस भूल के लिए मैं शमा पराती है मेरे नेत्र बंद करने से जुन्दकार उत्पन हुआ उसी से इसका जन्म हुआ है इसका जन्म जैसे भी हुआ है इन तो है तो यह एक शिशो ही ना ओमा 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 अन्दिकार से जन्मा ये शिशू मेरे सभी गुणों के विप्रीथ है इसके नेत्रों के दृष्टी जिस्वर पड़ेगी वो अन्दिकार में टूब जाएगा किन्तुनात हमें इसकी देखभाल का कोई उपाय तो करना ही होगा ओम नमस्षिवार ओम नमस्षिवार ओम नमस्षिवार हिर्न्याक्ष उमा कई वर्षों से हिर्न्याक्ष पुत्र की कामना के लिए मेरी तपस्या कर रहा है अब उन्हें उनकी तपस्या का फल देने का समय आ गया है स्वामी ये शिशु तो अंधिकार उप्पन करता है फिर हिर्न्याक्ष इसका पालन पोशन कैसे करेंगे इस शिशु के पालन पोशन का अधिकार उसी को मिलना चाहिए जो लंबे समय से उत्र कामना में मेरी तपस्या कर रहा है ओम नमस्षिवास अंधिकार से शिशु का जन्म अवश्य हुआ किन्तो हिर्नाक्ष इसे सुसंस्कारों से प्रचित कराएंगे ओम नमस्षिवास ओम नमस्षिवास ओम नमस्षिवास ओम वे उख्याओ आए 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 हम सबस्तव आए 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 ते अमर्ट माँ अभास। अशी परमसुख की प्राप्ती। मैं धन्य हो गया प्रभु, मैं धन्य हो गया माथाब। मैं धन्य हो गया। तम्हुमा ड़ुतिर्गम अया अर्थात, मुझे अंदकार से प्रकाश की ओर ले चलिये यह प्रार्थना जो करते हैं, उन्हें ग्यात होता है कि वो अग्यानता रुपी अंदकार में घेरे हैं और झ्यान रुपी प्रकाश की ओर बढ़ना चाळते हैं इसलिए भगवान उनको रास्ता दिखाते हैं, परंतु जो जनम से ही अंधकार से परिचित है, और अंधकार को ही सरवत्र मानता है, उसे तो स्वेम भगवान भी अंधकार से नहीं निकाल सकते हैं. यह कैसा अंधकार था, जिसका मुझे पूर्वा भास हुआ, मुझे शीग्र अती शीग्र यह जानना होगा. इस शिशू के पालन पोशन का अधिकार, उसी को मिलना चाहिए जलंबे समय से, उत्र कामना में, मैं तबस्य करें. इस शिशू का जन भले ही एक भूल से हुआ, कि तो हिरन्याक्ष जैसे एक असुर को इसके पालन पोशन का अधिकार देना, वो तो और भी बड़ी भूल योगी. भूल तो हो चुकी है भार्वती, जो तुमने किया वानुचित था, अब उसका परिणाम तुमें ही भुगतना होगा. प्रवती का प्रेम, शिव की शक्ति, किन्तु जग का ल्याड के लिए जब इन्होंने सहावी छोड एक तंत के जीवन की सबसे बड़ी चनोती, इस सबसे देखिए विगनरता गणेश में.